ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स की ब्रांच खाक, आग लगने के कारणों का खुलासा नहीं, शॉर्ट सर्किट से चिंगारी भड़कने का अनुमान। बीकानेर जिले में लूणकरणसर स्थित ओरियन्टल बैंक ऑफ कॉमर्स की ब्रांच में सोमवार को आग लग गई। आग से ब्रांच खाक हो गई, वहां पर रखा सारा सामान जल गया। आग से बड़ा नुकसान हुआ है। आग के कारणों का अभी तक खुलासा नहीं हो पाया है, लेकिन माना जा रहा है कि आग शॉर्ट सर्किट से लगी। बैंक में आग से कंप्यूटर, फर्नीचर और पंखे जल गए। जानकारी के अनुसार आज सुबह आठ बजे ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स की ब्रांच के पास स्थित करनी धर्म कांटे में लोगों ने बैंक से धुआं उठता देखा। उन्होंने आसपास के लोगों को इस बारे में बताया, जिन्होंने पुलिस को इसकी सूचना दी। आग देखकर आसपास के क्षेत्र में अफरा तफरी मच गई। बड़ी संख्या में लोग वहां इकट्ठे हो गए। थोड़ी ही देर में पुलिस वहां पहुंच गई और दमकल को भी बुला लिया गया। सूचना के डेढ़ घंटे बाद दमकल वहां पहुंची, लेकिन तब तक आग बेकाबू हो चुकी थी। लोगों ने अपने ही स्तर पर आग बुझाने की कोशिश की। हादसे का पता चलते ही बैंक के कर्मचारी भी वहां पहुंच गए। बैंक की ब्रांच के पास ही बैंक का एटीएम भी है, लेकिन वहां आग नहीं लगी। बैंक कर्मियों ने एटीएम में रखी राशि निकाल ली। हालांकि ब्रांच में कितना पैसा रखा था इसका अभी तक पता नहीं चल पाया है। आग लगने के कारणों का अभी तक पता नहीं चला है, लेकिन शुरुआती जांच में माना जा रहा है कि आग शॉर्ट सर्किट से रात में ही लगी है। ब्रांच बंद होने के कारण इसका पता नहीं चल पाया और सुबह इसने विकराल रूप धारण कर लिया। आग से वहां रखे कंप्यूटर, फर्नीचर और पंखे जल गए। आग से कितना नुकसान हुआ है अभी तक इस बारे में पता नहीं चल पाया है।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।